हेलो दोस्तो में हूँ पूजा और मेरी किचन में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं भिंडी और प्याज की भूजिया आप इसे सूखी सब्जी भी कहा सकते हैं फ्रेंड्स लेकिन इसे भूजिया ही कहा जाता है ये भुजिया बहुत ही टेस्टी बनता है अगर आप इस तरीके से भिंडी की भुजिया बनाते हैं तो आपकी भिंडी कभी चिपचिपी नहीं बनेगी ये मेरी 110% गैरंटी है चलिए हम शुरू करते हैं तो मैंने यहां भिंडी 500 ग्रम लिया है और अच्छे से मैंने इसे धो लिया है धोने के बाद हम एक कॉटन कपड़े में इसे हम लपेट लेंगे ताकि इसका सारा पानी कॉटन के कपड़ों में अब्सॉब हो जाए इसे अच्छे से हम भिंडी को पोच लेंगे इसे आपकी बिंडी की सबजी आप कुछ भी अगर बिंडी की बनाते हैं तो वो चिपचिपी बिल्कुल नहीं बनेगी तो देखें मैंने सारा पानी कौटन के कपरे से साफ कर लिया है तो अब हम इसे एक प्लेट में रख देंगे और प्लेट में रखने के बाद 2-3 मिनिट के लिए आप भिंडी का स्लाइस पतला या मोटा अपने हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं तो दूसरा भी भिंडी हम इसी तरीके से काटेंगे तो मैंने यह बिंडी इतना पतला पतला काटा है आप अपने हिसाब से मोटा या पतला काट सकते हैं तो इस तरीके से हम सारे भिंडी को कट क लेंगे फ्रेंट्स, तो भिंडी को पहचानने के लिए, मैं आपको एक ट्रीक बताती हूँ, तो देखिए भिंडी जब भी आप खरीदने जाए, तो भिंडी को जो लास्ट वाले जब भी भिंडी खरीदे तो तो आपकी भिंडी कच्ची होनी चाहिए इससे आपकी सब्जी बहुत ही तेस्टी बनेगी बहुत ही स्वाधिश्ट बनता है कच्ची भिंडी की सब्जी तो देखें भिंडी मैंने सारा काट लिया है अब बाकी चीजे हम देख लेते हैं कि हमें और क्या चाहिए तो मैंने यहाँ दो प्याज लिया है इसे भी हम काट करके छिल लेंगे मैं इसमें बहुत ही कम चीजों का इस्तमाल करूँगी इस सबजी को बनाने में तो घर में जो भी होता है आप उसी चीज का इस्तमाल करें बाहर से कुछ भी स्पेसल नमसाला और कोच भी स्पेसल डालने की कोई ज़रूरत नहीं है तो देखें मैंने प्याज को काट लिया है अब बीच से हम एक कट लगा लेंगे और पतले पतले स्लाइस करके इस तरीके से हम इसके एंड वाले पॉइंट को निकाल दे जर्को और इस तरीके से हम प्याज को काट लेंगे आप चाहे तो इससे भी पतला या बारिक कर सकते हैं लेकिन मैं इतना ही मोटा रखना चाहूंगी तो हम इसे इसे तरीके से हम काट लेंगे देखे फ्रेंट्स तो प्याज भी हमारा लगबग कट चुका है तो फ्रेंड्स आप प्याज को पतला पतला लंबा लंबा भी काट सकते हैं तो देखिए मैंने इस तरीके से काट लिया है प्याज को तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ तो मैंने कडाही में दो चमच सरसो का तेल डाला है आप कोई सा भी कुकिंग ओयल का इस्तमाल कर सकते हैं जो आपके घर में इस्तमाल होता हो मेरे घर में सरसो का तेल इस्तमाल होता है एक चमच हम डाल देंगे इसमें जीरा आदा छोटा चमच हम डाल देंगे इसमें काली वाली सरसो के दाने कुछ कटे हुए हम हरी मिर्च ढल देंगे एक हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च इन सारे चीज़ों को हम अच्छे से लाल हो जाने देंगे इस तरीके से आप कड़ाही में तेल को फैला ले फ्रेंट्स इससे क्या होता है कि आपकी भिंडी कभी भी नहीं चिपकेगी और बहुत ही ड्राइ बनेगी अब हम इसमें डाल देते हैं अपने कटे हुए भिंडी को और भिंडी को हमें भूनते हुए फ्रेंट्स पान से साथ मिनिट के लिए पकाना है जब तक ये भिंडी थोड़ा ड्राइ नहों जाए और थोड़ा लाल नहों जाए आप इसे बिल्कुल ना ढखे फ्रेंट्स मैं बिना इसे ढखे भिंडी की भुजिया को बनाऊंगी तो आ आप फ्राइ करें फ्रेंट्स भूने इसे भिंडी को तो देखिए फ्रेंट्स दो मिनट और हो चुके हैं और भिंडी भी अच्छा लाल होना शुरू हो गया है आप देख रहे होंगे फ्रेंट्स कि भिंडी हमारी ड्राइ हो लग रही है आपको इसमें चिप-चिपा पन नहीं दिख रहा होगा आपको यह देखकर पता चल रहा होगा तो क्या होता है कि जब भी हम भिंडी को धक देते हैं तो धकने के बाद भिंडी हमारी जल्दी से पक जाती है और उसमें चिप-चिपा पन आ जाता है और वह अच्छे से लाल नहीं हो पाता है तो इस चीज का हम इसमें टाल देंगे काली मिर्च पाउडर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चला लेंगे और चलाते हुए हमें एक से देर मिनिट के लिए भुनना है ताकि मसाला अच्छे से लाल हो जाए और एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए भिंडी के भुजिया में इसे हमें अभी 3-4 मिनट के लिए और भुनना है तो देखिए आपको भिंडी कितनी ड्राइ लग रही होगी तो देखिए फ्रेंस 5 मिनट हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगी कटे हुए अपने प्याज जो हमने काट कर रखा था और प्याज के साथ हमें भिंडी को 2-3 मि तो देखिए फ्रेंस 5 मिनट हो चुका है और प्याज भी थोड़ा लाल होना शुरू हो गया है अब इसे हमें 5 मिनट के लिए और भुनना है और पिसे धकी ना बिना धकी आप इसे पकाए तो देखिए फ्रेंस 3 मिनट हो चुके है complete और भुजिया भी हमारा भिंडी और प् होती है लेकिन इस तरीके से आप भिंडी की सब भुजिया बनाते हैं तो बहुत ही अच्छी बनेगी चिपचिपी बिल्कुल नहीं बनेगी तो चली अब इसे हम सर्फ कर लेते हैं तो यह दीजिए हमारा भिंडी और प्याज का भुजिया या फिर आप इसे कह सकते हैं सुख क्योंकि भिंडी थोरी चिपचिपी होती है इस वज़े से बच्चे इसे पसंद नहीं करते हैं लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा आप इसे पराठे के साथ खाईए या सिंपल रोटी के साथ खाईए या फिर आप इ मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकी वीडियो अच्छा लगी तो इक लाइक शरूर कीजिएगा थैंक यू